हाय ऑल, मैं अमित आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel AMJ4YOU में। आज की वीडियो है वो ए आई पिक्चर रिस्टोरेशन पे है। एक्चुअली सभी के पास कुछ फ़ोटोज़ होती हैं, चाहे वो ओल्ड मेमोरीज़ हो या कुछ भी हो या फ़ोटो से फ़ोटो क्लिक की गई हो, तो वो कुछ डैमेज होती हैं या scratches होती हैं। तो अगर आप उनको रिस्टोर करना चाहते हो तो ये एक अच्छा प्लेटफॉर्म है जो मैं आप लोगों को आज बताने जा रहा हूँ। तो चलिए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कैसे क्या करना है। सबसे पहले जो यूआरएल मैं यूआरएल मैं अपने आप डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो वहाँ से आपको यूआरएल पे जाना है और वो ए आई पिक्चर रिस्टोरेशन का रहेगा। तो जब आप यूआरएल को ओपन करोगे अपने ब्राउज़र में तो आपको जो इंटरफेस नज़र आएगा, मैं एक बार मैं ओपन कर लेता हूँ अपने सिस्टम पे। ये आप लोग देख पा रहे होगे रिस्टोर पिक्चर्स रिमूव scratches, तो ये आपको ओपन कर लेना है और यहाँ से आपको इसका इंटरफेस नज़र आएगा। तो इसमें एक बार आपको मैं टॉप टू डाउन एक बार दिखा देता हूँ। मोस्टली ये ओनली पिक्चर रिस्टोरेशन के लिए बनाया गया है। अगर आपकी फ़ोटोज में scratches हैं या क्लैरिटी नहीं है या और भी डैमेज है तो आप वहाँ से इसको क्लियर कर सकते हो। तो कुछ वीडियोज़ या फ़ोटोज़ डाउनलोड कर लेते हैं और फिर उसको रिस्टोर करके देखते हैं। तो नॉर्मली आप गूगल पे जाके इमेजेस आप फॉर एग्जांपल मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, तो यहाँ से आप कुछ फ़ोटोज़ डाउनलोड कर लेते हैं, कोई भी वन और टू जो भी हमको लगता है कि इसको हम रिस्टोर करके देखते हैं, तो वो फ़ोटोज़ मैं एक बार सेव कर लेता हूँ अपने सिस्टम पे। उसके बाद मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा कि आप लोगों को करना क्या है। पर्सनली मैंने कुछ करके भी देखा है, अपनी जो पुरानी फ़ोटोज़ हैं उनको रिस्टोर करके भी देखा है, तो काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मेरे को मिला है, इसलिए मैं आप लोगों से ये शेयर भी कर रहा हूँ। तो मैं एक बार टू और थ्री फ़ोटोज़ जो भी हैं वो एक बार मैं सेव कर लेता हूँ अपने सिस्टम पे। देन आफ्टर हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि हमें किस प्रोसीजर को फॉलो करना है अपनी फ़ोटोज़ को रिस्टोर करने के लिए। तो ये मैंने कुछ फ़ोटोज़ सेव कर ली हैं अपने सिस्टम पे और अभी एक बार दे जो वापस जो अपनी वेबसाइट है वहाँ पे जाते हैं। यहाँ से आपको सिंपली अपलोड करना है फ़ोटो को, जो भी आपको रिस्टोर करनी है वहाँ से आपको फ़ोटो सेलेक्ट करनी है आपके सिस्टम पे जहाँ पे वो फ़ोटोज़ रखी हुई हैं। तो यहाँ से मैं फ़ोटो सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। उसके बाद आपको हैज़ scratches पे क्लिक करना है और यहाँ पे रिस्टोर पे क्लिक करना है। जैसे ही आप रिस्टोर पे क्लिक करोगे आपकी uploading and then after processing followed by download, ये तीनों स्टेप्स क्लियर हो जाएंगे और आपकी फ़ोटो अपलोड भी हो जाएगी। तो यहाँ से आप इस फोटो को सेव भी कर सकते हो, दैट मीन्स डाउनलोड भी कर सकते हो, और आपको क्लैरिटी दिख भी रही होगी कि जो आपने अपलोड की थी और जो आपका रिजल्ट आया है उसमें काफ़ी डिफरेंस भी है। तो एक बार दूसरी फ़ोटो और आ, हम देख लेते हैं अपलोड करके। मैं एक बार पेज को रिफ़्रेश कर लेता हूँ।
तो ये सेकंड फ़ोटो है जो हमने अभी सेव की थी और इस पर scratches आपको बहुत सारी दिख रही होंगी, इसका इवन फेस भी क्लियर नहीं है। तो जैसे ही हम इसको रिस्टोर करेंगे आपको जो रिजल्ट रहेगा वो बिल्कुल क्लियर नज़र आएगा। आप लोग राइट साइड में देख भी पा रहे होगे कि इसका जो रिजल्ट है काफ़ी अच्छा है। ये देखिए जो scratches हैं फेसेस पे वो बिल्कुल हट चुकी हैं और जो आपका रिजल्ट है वो आउटपुट काफ़ी अच्छा आया है ओरिजिनल से। अभी जो लास्ट है, जो थर्ड फ़ोटो मैंने सेव की थी वो आपको मैं एक बार अपलोड करके दिखा देता हूँ। तो ये सिंपल वे है, आप किसी भी फ़ोटो को सिंपली रिस्टोर कर सकते हो और जो भी आपका रिज़ल्ट है वो आपका ओरिजिनल से काफ़ी बेस्ट होके आने वाला है। तो ये वीडियो था, मैं आप लोगों तक शेयर करना चाहता था। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके काम आने वाला है या किसी और के काम आएगा तो please like, share and subscribe my YouTube channel AMJ4YOU and press the bell icon, ताकि जो भी हमारी न्यू वीडियोज़ आती हैं उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। Thank you.